सो हाय एवरीवन, सो आज मैं आप सबके लिए phool gobi ka paratha का recipe शेयर कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हम इस तरीके से बहुत ही क्रंची और tasty phool gobi ka paratha बनाएंगे। तो आज हम सॉफ्ट पराठा भी बनाएंगे, क्रंची पराठा भी बनाएंगे और बिल्कुल healthy paratha भी बनाएंगे। सो वीडियो पे बने रहिएगा। ये phool gobi ka paratha बना रहे हैं हम फ्रेंड्स। फुल प्रोसेस अच्छी तरह से वॉच कीजिएगा। इस तरीके से हम माउथ वाटरिंग पराठा रेडी करेंगे। सो लेट्स बिगिन। सो यहाँ पे मैंने एक phool gobi लिया हुआ है। फ्रेंड्स, phool gobi ka paratha बहुत ही tasty है, सो आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरीके से कट कर दिया। आराम से आपको इस तरीके से कट करना है। ओके सो फ्रेंड्स, गोभी को पहले वॉश अच्छी तरह से कीजिएगा। इस तरीके से काट के यहाँ से चेक कीजिएगा कहीं गोभी ख़राब तो नहीं है। तो गोभी ऑलरेडी वॉश्ड है और कट भी कर लिया। तो मैं यहाँ पे कद्दूकस कर रही हूँ। हम अच्छी तरह से ग्रेट करेंगे। इस तरीके से ग्रेट कीजिएगा फ्रेंड्स। phool gobi को ऐसे ग्रेट करना है आपको। ये देखिए बहुत ही परफेक्टली इसका इस तरीके से ग्रेट हो गया। लेकिन फ्रेंड, मैं यहाँ पे छोटे-छोटे पीसेस में इस तरीके से कट करके मैं चॉपर में ही कर रही हूँ। चॉपर में भी आप इसको अच्छी तरह से चॉपिंग कर सकते हैं। ग्रेट करने से भी हो जाएगा, चॉप करने से भी हो जाएगा। इलेक्ट्रिकल चॉपर में थोड़ा जल्दी हो जाता है, तो मैंने इलेक्ट्रिकल चॉपर में ही कर लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको चॉप करना है। ओके, चॉप करना है या ग्रेट करना है। सो फ्रेंड्स, ये डन है। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई गरम करने के लिए रख दिया है और फोर टेबलस्पून इस पे मस्टर्ड ऑयल ऐड कर दिया है। लेकिन आप चाहेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे जीरा, धनिया, अजवाइन, लहसुन, अदरक, हल्दी और एक सूखा मिर्ची को एक ही साथ में इस तरीके से फ्राई करूँगी फ्रेंड्स। इस तरीके से आराम से सौते कर दीजिए और थोड़ा सा हल्दी भी ऐड कीजिएगा। लहसुन अदरक थोड़ा थोड़ा पहले ही डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैंने चॉप्ड ऑनियन ऐड कर दिया है। ओके, इस तरीके से आराम से सौते कीजिएगा। इस तरह थोड़ी सी फैला के रख दीजिएगा। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कच्चा प्याज रख दिया है, ये हम बाद में ऐड करेंगे, लेकिन रखना ही है और ऐड करना है। साथ में मैंने थोड़ा सा हरी मिर्ची को भी चॉप करके डाल भी दिया और थोड़ा सा रख भी लिया है। अब हम यहाँ पे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और ये देखिए हमारा phool gobi अच्छी तरह से ग्रेट हो चुका है फ्रेंड्स।
सबसे पहले मैं यहाँ पे कच्चा प्याज ऐड करूँगी और मैंने यहाँ पे सॉल्ट ऐड कर दिया इस तरीके से। सॉल्ट अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने हल्दी ऐड कर दिया और मैं थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। और आप चाहेंगे तो थोड़ा सा हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ा ही डाल दिया, आप चाहेंगे तो थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इस टाइम आप थोड़ा सा अदरक को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। हमने पहले तड़का में भी थोड़ा सा अदरक ऐड कर दिया और मैंने यहाँ पे हरा धनिया को चॉप करके ऐड कर दिया है। और मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड कर दिया। आप चाहेंगे तो जीरा पाउडर, धनिया पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा इंग्रेडिएंट्स इस तरीके से रेडी हो रहा है। अब हम यहाँ पे जो तड़का बनाया था हमने वो ठंडा हो चुका है और इस तरीके से ऐड कर देंगे इंग्रेडिएंट्स में। ठंडा होने के बाद ही ऐड करना है। अब यहाँ पे मैं स्लाइटली बिल्कुल हल्का हाथों से इस तरीके से मिक्स करूँगी। तड़का जो है बिल्कुल ठंडा होने पे ही डाल लीजिएगा। ये देखिए आराम से इस तरीके से मिक्स करना है, ओके। हमने इस तरीके से ग्रेट किया हुआ है फूलगोभी को, या चॉप कर लीजिएगा। तो फूलगोभी को हम इसको तड़का में नहीं पकाएंगे, इसी तरीके से ही आपको प्रोसेस फॉलो करना है। और मैंने यहाँ पे आटा का सॉफ्ट डो गूंद लिया था और इस तरीके से मैंने रोटी का साइज़ में बेल लिया है। और मैं इंग्रेडिएंट्स को इस तरीके से डाल रही हूँ। जब भी आप पराठा बनाएंगे पहले आप रोटी की तरह इस तरीके से बेल लीजिए, इसमें परफेक्ट रिजल्ट आएगा फ्रेंड्स। आराम से आप जितना साइज़ का बनाना चाहेंगे पराठा उसी हिसाब से आप बॉल्स बना लीजिएगा डो का। सो मैंने गरम पैन में रख दिया है और मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ऐड कर रही हूँ। मस्टर्ड ऑयल का पराठा जो है बहुत ही tasty बनता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। जब तक हमारा पराठा रेडी हो जाएगा, जब तक हमारा पराठा अच्छी तरह से क्रिस्पी क्रंची हो जाएगा, तब तक हमारा मस्टर्ड ऑयल का कच्चापन भी नहीं रहेगा फ्रेंड्स। फाइनली हमारा पराठा बहुत ही tasty बनेगा, खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस तरीके से अच्छी तरह से पराठा फ्राई हो रहा है फ्रेंड्स। ये पतला वाला पराठा है, बिल्कुल tasty वाला है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल पतला सा पराठा है, बहुत ही tasty है।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा एक gobi ka paratha रेडी हो गया। ये फर्स्ट पराठा है फ्रेंड्स, और भी बनने वाला है, वीडियो पे बने रहिएगा। देखिए ये कितना माउथ वाटरिंग है, इस तरीके से आप आराम से सर्व कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं इस तरीके से दूसरा पराठा भी रेडी कर रही हूँ फ्रेंड्स। ये बिल्कुल हेल्दी पराठा है, हमारा हेल्दी पराठा बन रहा है। इस तरीके से अगेन मस्टर्ड ऑयल आप ऐड कीजिएगा, आराम से फ्लिप कीजिएगा, आराम से इस तरीके से घुमा लीजिएगा फ्रेंड्स। ये बिल्कुल हेल्दी है। अगर आपको जल्दी है तो आप इस तरीके से दोनों पराठा को भी एक साथ बना सकते हैं। सो, हमारा पराठा आराम से बन रहा है फ्रेंड्स। कभी आपको ज़्यादा काम हो, आपके पास टाइम नहीं हो, कम टाइम है, तो इस तरीके से दो तीन पराठा एक साथ भी बना सकते हैं। ये हमारा हेल्दी पराठा बन रहा है फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा ऑयल भी ऐड नहीं करेंगे इस पर, नॉर्मल ऑयल ऐड करेंगे और थोड़ा सा मोटा भी बनाया है, साथ में स्टफिंग भी ज़्यादा भर दिया है इस पर। इस तरीके से भी आप gobi ka paratha आराम से बना के खाने का एंजॉय कर सकते हैं और दो पराठा से बिल्कुल दिन भर भूख नहीं लगेगा। सो हमारा पराठा बिल्कुल रेडी हो गया। यहाँ पे मैंने दही लिया है, chutney लिया है और butter लिया हुआ है फ्रेंड्स। आपको जिस चीज़ के साथ पसंद है आराम से सर्व कर सकते हैं, ओके। और यहाँ पे मैंने अगेन एक पराठा ऐड कर दिया है। सो ये हमारा क्रिस्पी, क्रंची और यमी पराठा बन रहा है। सो वीडियो पे बने रहिएगा। इस तरीके से आपको पराठा में गैसिंग करना है फ्रेंड्स। आराम से आप इस तरीके से चिमटा से या फिर नाइफ से किसी भी चीज़ से आप इस तरह से गैसिंग कर दीजिएगा ताकि ऑयल अंदर जाए और अच्छी तरह से स्टफिंग होके अच्छी तरह से फ्राई होके आराम से हमारा पराठा क्रिस्पी क्रंची हो जाएगा। सो, ये वाला पराठा जो है विंटर्स पे खाने का बहुत ही मज़ा आता है फ्रेंड्स। बहुत ही इंजॉय कर सकते हैं आप विंटर्स पे खाने का। वेदर वाइज भी ये पराठा बहुत ही अच्छा रहेगा। ठंडा के मौसम में चाय, butter, chutney किसी भी चीज़ के साथ आराम से आप सर्व कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी और यमी बन रहा है ये। ये तो बिल्कुल माउथ वाटरिंग है फ्रेंड्स, ये देख लीजिए। कभी भी आप एक बार इस तरीके से पराठा बना के खाने का ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। ये देखिए हमारा परफेक्ट क्रंची, यमी और tasty माउथ वाटरिंग पराठा बिल्कुल रेडी हो गया। अब मैं यहाँ पे सर्व कर रही हूँ।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने लास्ट पराठा ऐड कर दिया है। सो यहाँ पे अगेन मैं मस्टर्ड ऑयल ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल सॉफ्ट पराठा है, ये बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा। लेकिन सॉफ्ट पराठा कैसे बनाते हैं फ्रेंड्स कि आपको बिल्कुल गैस का फ्लेम जो है वो कम करना है, धीरे धीरे से आराम आराम से इसको पकाना है। बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी पराठा बनेगा फ्रेंड्स ये। ये देखिए आराम से पकाना है, कम आंच पे पकाना है, बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा ये। ये देखिए इस तरीके से सॉफ्ट पराठा हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। या मैंने लहसुन का अचार लिया हुआ है, chutney लिया हुआ है, दही और butter भी लिया हुआ है। इस तरीके से चाय भी लेके आप आराम से खाने का एंजॉय कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो आप सब ने मेरा साथ दिया और स्टार्टिंग से लेके एंड तक मेरा वीडियो को वॉच किया। So thanks for watching, take care, bye bye.